Bihar में मांझी और सहनी की दोस्ती अटूट बताई जाती है। एक तरफ जहां दबाव की राजनीति मुकेश सहनी कर रहे हैं और दूसरी तरफ जीतन राम मांझी भी समय समय पर एनडीए गठबंधन के खासकर भाजपा को संदेश देते रहते हैं। जीतन राम मांझी का ये रुख कहीं ना कहीं भाजपा नेताओं को खटकता तो ही है, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को काफ़ी फायदा होता है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जब भी दबाव में जाते हैं तो जीतन राम मांझी उस दबाव से उभारने का काम करते हैं, यानी जिस तरीके के उनकी रीति रही है और जीतन राम मांझी जिस समाज से आते हैं, नीतीश कुमार की नैया को हमेशा पार लगा देते हैं। ऐसे में अब जीतन राम मांझी ने एक बार फिर से ग्रीन सिग्नल दे दिया है मुकेश सहनी को। आपको बता दें कि Bihar में एक सीट पर उपचुनाव होने हैं। इस चुनाव को लेकर चर्चाएं तेज हैं। वो सीट बोचहां है। मुकेश सहनी पीछे हटने के मोड में नहीं है। वहीं अगर बात करें भाजपा की, भाजपा ने भी साफ कर दिया है कि बेबी कुमारी उनकी जो पूर्व में उम्मीदवार भी रही हैं और पिछले चुनाव में भी बेबी कुमारी को ही टिकट दिया जाना था, लेकिन गठबंधन के तहत ये टिकट मुकेश सहनी को गया। तो कहीं ना कहीं इस बात के कयास लगाए जा रहे हैं कि भाजपा भी इस सीट को नहीं छोड़ने वाली है। इसके पीछे का कारण तो ये भी बताया जा रहा है कि भाजपा चाहती है कि राजद से बड़ी पार्टी बनकर उभरे। ऐसे में भाजपा इस सीट को जीतना चाहेगी। वहीं मुकेश सहनी भी ये चाहते हैं कि ये सीट अगर हमारी थी तो इस सीट पर हम ही लड़ेंगे। जीतन राम मांझी ने कल एक बड़ा बयान दे दिया। जीतन राम मांझी का साफ तौर पे कहना था कि बोचहां सीट गठबंधन के अनुसार मुकेश सहनी की थी तो वो सीट मुकेश सहनी को ही मिलनी चाहिए। यानी एनडीए गठबंधन दल में एक और दल सहनी को मजबूत कर चुके हैं। सहनी को इस बयान से काफ़ी मजबूती मिलेगी। एक तरफ जहां उत्तर प्रदेश चुनाव लड़ने के बाद एनडीए में अलग थलग पड़ गए थे मुकेश सहनी, वहीं दूसरी तरफ जीतन राम मांझी के इस बयान ने कहीं ना कहीं उनको ताकत दी होगी। अब देखना यह होगा कि जीतन राम मांझी मुकेश सहनी ने जब बयान दे दिया है और खासकर मुकेश सहनी का ये कहना है कि वो जो सीट है वो गठबंधन के तहत हमारे पास है और जनता दल यूनाइटेड के द्वारा ही, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा ही इस सीट पर ऐलान किया जाएगा। ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मुकेश सहनी के लिए फिर से भाजपा से भिड़ेंगे या मुकेश सहनी को कहीं ना कहीं जीतन राम मांझी ने जिस तरीके से ग्रीन सिग्नल दिया है तो आने वाले दिनों में इसका फायदा होगा, ये भी एक बड़ा सवाल है। देखना यह होगा जैसे जैसे उपचुनाव की तारीख नज़दीक आती है वैसे वैसे हरकतें बढ़ेंगी। तेईस तारीख को मुकेश सहनी का नामांकन भी है। भाजपा इस पर क्या सोचती है और किस तरीके से भाजपा रिएक्ट करती है। खासतौर पे जीतन राम मांझी ने तो अब ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि ये सीट मुकेश सहनी की है और मुकेश सहनी को ही इस पर चुनाव लड़ना चाहिए।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।